केरला के आदरनिय मुख्य मंत्री श्री पिनरई विज्यन साब पंजाब के लोकप्रिय मुख्य मंत्री श्री भगवंतमान साब मंच पे मौझूद कई राज्यों के और कई पार्टियों के आज यहाँ पे आए हुए सभी नेतागन और मंत्रीगन और यहां पे आएवे सभी भाईयों बहनों आप सब लोगों को मेरा नमस्कार सब को मेरा प्रणाम मुझे लगता है आज इस देश को ये दिन भी देखना था ये जंतर मंतर वो जगह है जहां पे इस देश की प्रजा सरकारों के एक्स्प्लोईटेशन से तंग आके यहां पे धरने प्रदर्शन करने आती है लेकिन आज यहां पे केरला के मुझे मंत्री को अपना सारा कामकाज छोड़के केरला से दिल्ली यहाँ पे धर्ना करने के लिए आना पड़ा केंदर सरकार की ज्यादतियों के खिलाफ मैं समझ रहा हूँ यह भी इस देश को यह दिन भी देखना था आज लगबग आधे राज्यों के अंदर विपक्ष की सरकारे हैं और आधे राज्यों के अंदर उन लोगों की सरकारे हैं जो विपक्ष की सरकारे हैं आधे राज्यों के अंदर तो लगबग सत्तर करोड़ लोगों को यह विपक्ष की सरकारे रिप्रेजेंट करती हैं 70 करोड़ लोगों को आधे देश को और इस वक्त ऐसा लगता है कि केंदर सरकार ने विपक्ष की सरकारों के खिलाफ युद्ध छेड़ा हुआ है ऐसा लगता है कि जंग छेड़ी हुई है लड़ाई छेड़ी हुई है हिंदुस्तान पाकिस्तान करक्षा हैं हम लोगों के साथ हम ये पूछना चाहते हैं कि क्या आप इन सतर करोड़ लोगों को अपना नहीं मानते क्या आप केरिला के लोगों को अपना नहीं मानते क्या आप तेल्लाडू के लोगों को अपना नहीं मानते क्या आप करनाटका के दिल्ली के पंजाब के वेस्ट बेंगाल के लोगों को अपना नहीं मानते क्या ये सारे पराये हैं क्या ये भारत के नागरिक नहीं है यहां के 70 करोड लोगों ने विपक्ष के लोगों को चुनके सरकार बनाई सम्विधान के अंदर लिखा है कि इन सरकारों की क्या पावर है शिक्षा की पावर राज्य सरकारों की स्वास्ति की पावर राज्य सरकारों की सम्विधान के अंदर लिखा है कि क्या क्या पावर है आप हमें अपना कामी नहीं करने देते हैं सारी विपक्ष की सरकारों को तरह तरह से प्रताडित करने के लिए आज केंदर सरकार सारे हत्खंडे अपना रही है मोटे मोटे तोर पे देखें तो तीन तरह से केंदर सरकार विपक्ष की सरकारों को तंग कर रही है सबसे पहला केंदर सरकार जायज फंड जो हग है राज्जियों का वो फंड नहीं दे रही है दूसरा तरीका गवर्नर्स के और लेफटिनेंट गवर्नर के जरीए रोज काम में टांगडाती है हर काम में टंगडाती है और तीसरा तरीका एजन्सीज को छोड़के जिसको मरजी पकड़के जेल में डाले जा रहे हैं सबसे पहले मैं पहले तरीके पहाता हूं यहां पे पिनरे विजियन साब बैठे हैं पंजाब के मुख्य मंतरी बैठे हैं मैं दिल्ली का मुख्य मंतरी हूं और कई सारे राज्यों के मंतरी गणाए हूं है हम सारे रोज इस बात को जेल रहे हैं कि जो जाए जो फंड उस राज्य के बनते हैं वो फंड हमें नहीं दिये जा रहे अगर केरिला के लोगों को उनके हक के फंड नहीं दिये जाएंगे तो काम कैसे चलेगा, सरकार कैसे चलेगी केरिला की सरकार कैसे चलेगी, तमिल लाडू की सरकार कैसे चलेगी और हम यह भीक मांगने नहीं आए विजियन साहब यहाँ पे अपने घर के लिए अपने परिवार के लिए पैसे मांगने नहीं आए अपने बच्चों के लिए अपने भीवी बच्चों के लिए पैसे मांगने नहीं आए वो केरिला के लोगों के लिए पैसे मांगने आए हैं आज पंजाब के मुख्यमंतरी आपने तीन करोड़ लोगों के लिए फंड मांगने के लिए आए है मैं दिल्ली का मुख्यमंतरी अपने दिल्ली के दो करोड़ लोगों का हक मांगने के लिए आया हूँ संविधान में लिखा है कि कितना पैसा किस सरकार को मिलेगा ये वाला टेक्स आएगा मैं इंकम टेक्स में था ये थोड़ा सा जादा जानता हूं इसको तो कितना फंड कौन सी सरकार कितना फंड इस्तेमाल करेगी कैसे इस्तेमाल करेगी फिनैंस कमिशन होगा फिनैंस कमिशन तैय करेगा ये पैसा केंडर के पास जाएगा, ये पैसा राज्यसर का, अरे जो हमारा हक है, हमारा नहीं, लोगों का हक है, केरला के लोगों का हक है, तमिलाडू के लोगों का हक है, वेस्ट बंगॉल के, पंजाब के, दिल्ली के लोगों का हक है, वो हक आप कैसे छीन सकते हैं लोगों का आप उनका काम कैसे रोक सकते हैं अगर आप हमारे लोगों के पैसे नहीं देंगे तो हम सड़के कैसे बनाएंगे बिजली कैसे देंगे लोगों का विकास कैसे करेंगे मैं भी एक दो बैनर देख रहा था उसमें लिखा था कि केरला के 8400 करोर रुपे रोके हुए और मान साथ से मैं थोड़े दिन पहले बात कर रहा था पंजाब के भी 8000 करोड़े से ज्यादा फंड रोके हुए है अब एक एक फंड अभी पंजाब सरकार थोड़े दिन पहले सुप्रीम कोट में गई कि हमारा पैसा रिलीज नहीं कर रहे RDF का पैसा RDF लगए चार पांच हजार करोड़ो बनता है 55 करोड रुपे रुपे रूरल डवलप्मेंट फंड का पैसा रिलीज नहीं कर रहे कैरल भी गया है सुप्रीम कोट की हेरिंग अगले अफ़ते फिक्स हुई है और तुरंत केंदर सरकार से फोन आ आ गया आईए बैठके बात करते हैं तो हम छोटी छोटी बातों के लिए सुप्रीम कोट जाएंगे क्या ये क्या बत्तमीजी है आप अपना काम क्यों नहीं करते हैं हम हर चीज के लिए सुप्रीम कोट के पास और भी तो बहुत काम है सुप्रीम कोट भरा हुआ है केसे से जनता के केसे से हम अपने फंड लेने के लिए भी हमें फंड लेने के लिए जनतरमंतर पे आके बैठना पड़ेगा करोड में से बदले में दिल्ली के लिए हमें कितना पैसा मिलता है गैस कर सकते हैं आप लोग दो लाख करोड रुपए हम केंदर सरकार को देते हैं दिल्ली के लोग मिलके इंकम टैक्स में और उस दो लाख करोड में से दिल्ली के लोगों को एक साल में 325 करोड रुपए मिलत इतना तो अंग्रेजों ने भी नहीं लूटा होगा सौ साल में जितना ये लोग लूट रहे हैं ये तो हद हो गई है तो कपिल सिबल साहब का स्वागत है दूसरी चीज गवर्नर्ज और लेफ्टिनेंट गवर्नर्ज के जरीए ये जिस तरह से सरकारों को तंग कर रहे हैं सम्विधान के अंदर साफसाफ लिखा है कि ये हमारे सब्जेक्ट्स हैं उन सब्जेक्ट्स के अंदर भी रोज गवर्नर हर राज्य के अंदर टांग डा रहे हैं सबसे इंट्रेस्टिंग तो अभी पंजाब के अंदर हुआ पिछले साल पंजाब सरकार ने बजट सेशन अपनी असम्बली का बजट सेशन कॉल करने के लिए गवर्नर के पास फाई भेजी गवर्नर ने बजट सेशन करने की परमिशन नहीं दी सोचिए एक चुनियोई सरकार फुल स्टेट उसका मुख्यमंतरी उसकी कैबिनेट प्रस्ताव पारित करके कहती है कि हम फलानी तारिक से बजट सेशन बुलाएंगे और उसमें राज्य का अगले साल का बजट पास करेंगे गवर्नर ने बजट सेशन की भी परमिशन नहीं दी अल्टिमेटली सुप्रीम कोट जाना पड़ा सुप्रीम कोट ने गवर्नर को खुब लताड़ा लेकिन प्राब्लम ही है कि इनको लटार का गाली गलोज के इनको को सुप्रिंग कोर्ट रोज लटारता है इनलोगों को इंको कोई फरक ही नहीं पड़ता तो इस तरही से दिल्ली के अंदर तो आप सब लोग देखी रहें कि हर काम के अंदर छोटे से छोटे काम के अंदर टांग अडा रहे हैं और तीसरा तडीका है ईडी यह अब इनका एक नहा हथियार आगया ईडी अभी तक इस देश के अंदर ये कानून होता था कि अगर आपने कोई क्राइन किया तो उसकी जांच होती थी फिर उसमें मुकदमा चलता था मुकदमे में तेह होता था कि कौन कौन दोशी है कौन कौन निर्दोश है जो दोशी है उसको सजा मिलती थी वो जेल जाता था मुकदमे के बाद मुकदमा खतम होने के बाद आदमी जेल जाता था जिसको दोशी माना जाता था अब तैय कर लेते हैं कि इसको जेल भेजना है तो उसको पकड़ लेते हैं उसको जेल में डाल देते हैं फिर सोचते हैं अब इस पर क्या मुकदमा करें इस पर क्या केस बनाएं फिर यह केस बनाते हैं और केस बनाने के बाद फिर वो तब तक जेल में रहता है जब तक की मुकदमा पूरा ना हो जाए और वो निर्दोष थाबित न हो जाए हमारे देश के अंदर 15-15 साल लग जाते और जब तक उस आदमी का मुकदमा पूरा नहीं हो जाता वो निर्दोष साबित नहीं हो जाता तब तक वो जेल से बाहर नहीं आएगा ये तो बहुत खतरनाक है अभी हिमन सुरेन साब को इन्होंने जेल में डाल दिया अभी तक उनके ओपर कुछ भी साबित नहीं हुआ है अभी उनके ओपर मुकदमा नहीं चला है अभी मुकदमा शुरू भी नहीं हुआ है अभी जाच चल रही है लेकिन अगर मुकदमे को पंदरा साल लगे तो हिमन सुरेन साब पंदरा साल जेल में रहेंगे और ये तो किसी को भी कर दें, कल मुझे पकड़के जेल में डाल देंगे, विजियन साब को पकड़के जेल में डाल देंगे, स्टेलिन साब को पकड़के जेल में डाल देंगे, सितरह मया साब को पकड़के जेल में डाल देंगे, सुक्विंदर जी को किसी भी को भी पकड़ की जेल में डालेंगे अर सरकार गिरा देंगे हेमन सुरीन साथ को जेल में डाला उसके 48 घंटे की टोड़ने की कोशिश करते रहे जे-म-म को तोड़ देखे लगा ब्रहे हैं यो यह तो भग्वान का भला और जेम-मवालों का महान जेम वाले जो तूटे नहीं उनकी इनके सामने तो यह आप यह किसी भी को भी पकड़ जेन में डाल देंगे उस की सरकार तोड़नेंगे और फिर अपनी सरकार बना लेंगी क्या है मैं पूचना चाता हूं आए मैंने दिली में बिज्ली संथी बिज्ली का दिल्ली के अंदर बद्यपरदेश मैं गुजरात में उत्तर-प्रदेश में सबसे मैंगी विज्ली मिल रही है देश में तो बिज्ली दारू सब फ्री मध्य पर्देश में गुजरात में उत्तर पर्देश में चले जाओ इतना महंगा इलाज सरकारी अस्पटालों का बेड़ा गर्क कर दिया इन लोगों को मैं पूछना हूं लोगों का इलाज फ्री करने वाला चोर है कि लोगों का इलाज महंगा करने वाला च किसी को भी पकड़के चोर-चोर-चोर चिलाना चालू कर देते हैं तो दोस्तों देश का बहुत बुरा हाल है मैं विज्ञन साब को बहुत बहुत बदाई देना चाहता हूं उन्होंने आज यह अलग जगाई है सब कोई कठा किया है यह देश के वल हमारा नहीं है यह देश 140 चालिस करोड़ लोगों का है और आज मैं बीजेपी वालों को कहना भी चाहता हूं समय का चक्र घूंगता है समय बड़ा बल्वान है एहंकार मत करो भगवान न करे कल समय का चक्र जब घूमेगा और तुम इधर हो गये और हम उधर होएंगे कहीं ऐसा ना हो कि यही कानून तुमको खाने के लिए दोड़ें उसके बाद